बालगाट जिली के जन्पत पंचायद बेहर अंतरगत ग्राम पंचायद दलदला के वन ग्राम नक्टा टोला शासन प्रशासन के विकास के दावों की पोल खोलता नजर आ रहा है जहां जन्पत पंचायत बेहर के ग्राम पंचायत दल्दला के नक्टा टोला में पक्की सड़क ना होने से गर्बती महिला को प्रसूती के लिए स्वास्त केंद्र लाने के लिए वहां के ग्रामिनों द्वारा चार पाई का सहारा लेना पड़ा ग्राम दलदला से नटकला की दूरी तकरीबन 2 किलो मीटर है जिसका पहुँच मारग कच्चा होने से बारिश के दिनों में यहाँ पानी जमा हो जाता है और सड़क दलदल में तब्दील हो जाती है जिससे वहां के ग्रामिनों को आने जाने में भारी परिशानी का सामना करना पड़ता है इस नक्टा टोला में 16 परिवार के बेगा जंजाती के लोग निवास करते हैं जिनने अपने छोटे बड़े कामों के लिए उकवा एवं ग्राम पंचाय दलदला जाना पड़ता है ग्राम दलदला की सरपंच ने बताये कि उनके द्वारा ग्रेवल सड़क का प्रस्ताव भीजा गया है महीं कलेक्टर का कहना है कि मामला उनके संग्यान में आया है चूकी ये वन ग्राम है कहीं कुछ अर्चने होंगी तो उसे दूर करके शीगर व्यवस्था की जाएगी बाद सुद्री रुग घयाओ गाडी के वहां से अपराट वाला गाडी बनाए तो वह भी आदा दूर से आया वह भी चले गाया फिर सरकारी वाला हुआ आए आट नमार एक सवाट वाला वह भी वह वह तोला तक के ले गए उसको खटी आम बांगे कौनसे टोला तक ले गे हैं उसके बाद फिर ऑफिर वह एंबूस वाया और उसके बाद लिय गाया वह तो ज्यादार गाट जले में वैसे सामने तौर पर देखा जाए तो ज़्ादार गांप नचायते हैं अभी पकी शखों से जोड़ चूई हैं परे पियम जज़ इसभा आज मैंने भी पेपर में देखा कि इस गौम ऐसी स्थिधी है तो यह था शेकर उसका कारण पता कर गए कि अभी तक रोड क्यों नहीं बन पाया है क्या वन वाग की समस्या है या अन्ने कोई समस्याथी नहीं है तो तक्ता रोड बनाया जाए